नमस्कार दोस्तों, मैं संदीप चौधरी स्वागत करता हूं आप सभी का reasoning की इस ट्रिकी दुनिया में। और आज की क्लास में हम निकालने जा रहे हैं और हम सीखने जा रहे हैं कोई भी angle निकालना, चाहे कोई भी सवाल हमारे पेपर में आए, angle कैसे निकालेंगे मात्र दो सेकंड में। ध्यान से देखो दोस्तों, मानकर चलो सवाल है कि सात बजकर तीस मिनट पर angle पूछ रहा है कितने डिग्री होगा। angle का मतलब होता है इन दोनों सुइयों के बीच में कितनी दूरी होगी, यह दूरी पूछी जा रही है। इसके लिए एक शानदार सा फॉर्मूला बोर्ड पर लिखा हुआ है 60 H difference 11 M upon two, जिसमें एच का मतलब होता है आवर मतलब घंटे और एम का मतलब दोस्तों मिनट होता है। मैं बोलूंगा 60 में कितने की गुणा, 60 में करेंगे 7 की गुणा, डिफरेंस 11 में कितने की गुणा करेंगे 30 की गुणा करेंगे और भाग कितने से देंगे 2 से। 60 सत्ते 420 हो जाएगा और 11 30 हम 330 हो जाएगा। जब 2 से भाग दूंगा दो 420 और 330 का अंतर 90 आएगा, 90 बटे 2 करूंगा तो 45 डिग्री आ जाएगा। और यह सवाल का क्या आ गया, आंसर आ गया, यह सवाल का आंसर आ गया। लेकिन कभी-कभी बड़ा कोण भी पूछ लेता है, बड़ा कोण होता है ये वाला, तो कुछ नहीं करना, इस 45 को 360 में से घटा देना है। 360 में से जब 45 माइनस करूंगा तो 315 आएगा। छोटा कोण पूछेगा तो 45 डिग्री, बड़ा कोण पूछेगा 315 डिग्री। तो दोस्तों आंसर आएगा ए तथा सॉरी बी तथा सी दोनों, यानी कि हम बोलेंगे 315 और 45 डिग्री दोनों के दोनों सवाल के आंसर होंगे। जब मैं बात करूंगा नेक्स्ट क्वेश्चन की, तो नेक्स्ट क्वेश्चन ध्यान से देखेंगे। तीन बजकर तीस मिनट, दोबारा से लगाएंगे ना ये फॉर्मूला, कैसे बोलेंगे 60 गुणा कितना 3, मैं बोलूंगा डिफरेंस कितना 11 गुणा 30 और 2 से क्या दूंगा दोस्तों भाग दूंगा, 60 दिया 180 आएगा, बोलो हाँ या ना। डिफरेंस 11 30 हम 330 आएगा, बोलो हाँ या ना, बटे 2, 180 और 330 का जो अंतर आएगा वो 150 आएगा। 150 बटे 2 करूंगा तो कितना आ जाएगा 75 डिग्री। ये सही आंसर है, लेकिन ये है छोटा कोण, छोटा यानी ये वाला, कभी पूछ ले बड़ा कोण, कुछ नहीं करना, केवल इसे घटा देना है 360 में से। जब 360 में से मैं 75 को माइनस करूंगा तो कितना आएगा 285 आएगा। और दोस्तों 285 यहां 75 यहां, आंसर आएगा ए तथा बी दोनों। बहुत शानदार बात समझ में आई होगी। नेक्स्ट पॉइंट, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, चार बजकर बारह मिनट पर कितने डिग्री का कोण दोनों के बीच में बनेगा। फॉर्मूला जिंदाबाद है, लगा देंगे, आंसर आ जाएगा। कैसे बोलेंगे, 60 में कितने की गुणा होगी, एच का मतलब 4 की गुणा, डिफरेंस निकालूंगा, 11 में कितने की गुणा 12 की गुणा होगी और भाग कितने से 2 से। 60 चौका 240 होंगे और 11 बारी हम 200, 11 बारी हम 232 हो जाएंगे, 11 बारी हम 132 हो जाएंगे।
ये 132 हो जाएंगे और भाग कितने से दूंगा, दो से। 240 और 132 का अंतर कितना आएगा, 108 का आएगा। ये 108 का अंतर होगा, दो से भाग दे दूंगा, चौवन डिग्री आंसर आ जाएगा। चौवन डिग्री, चुटकियों में सवाल खत्म, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है, ध्यान से देखना। बारह बजकर पांच मिनट पर दोनों सुइयों के बीच कितने डिग्री का कोण बनेगा। दोस्तों एक बात ध्यान से देखो, इस सवाल में पूछा है छोटा कोण कितने डिग्री का बनेगा। जब बारह बजकर कुछ मिनट दे रखी हो और छोटा कोण पूछ रहा हो तो छोटा कोण निकालने के लिए कभी भी बारह को बारह नहीं मानते, बारह को हमेशा जीरो मानते हैं और बारह बजकर पांच मिनट को ऐसे लिखते हैं। बोलो बारह बजकर पांच मिनट ऐसे भी तो लिखा जाता है, तो मैं कैसे करूंगा, मैं साठ में गुणा कर दूंगा जीरो की और डिफरेंस कर दूंगा ग्यारह में पांच की और भाग दूंगा दो से। साठ में जीरो की गुणा करेगी तो जीरो आया, ग्यारह पंजे पचपन आया, दो से दे दो भाग, पचपन और जीरो, पचपन और जीरो का अंतर कितना, पचपन, दो से भाग दे दो, साढ़े सत्ताईस आंसर आएगा, सत्ताईस पॉइंट पांच कहां पर है, ऑप्शन नंबर डी पर है। बात समझ में आई होगी। लेकिन सर फॉर्मूले के अलावा कुछ सवाल ऐसे भी होते हैं, ये तो बेसिक हो गया, लेकिन कुछ सवाल ऐसे भी होते हैं जहां पर चुटकियों में बिना पेन उठाए सवाल सॉल्व कर दिया जाता है और वही मैं सिखाने अब जा रहा हूं। जब कभी भी सवाल के अंदर कुछ अनुपात आ जाए तो क्या होगा, जैसे जैसे पांच बजकर बीस मिनट, ध्यान से देखो, पांच बजकर बीस मिनट में सवाल का अनुपात कितना बन रहा है, पांच एकम पांच, पांच चौका बीस, यानी जब सवाल में एक अनुपात चार बने, जैसा मैंने लिखा है, जब किसी प्रश्न में समय का अनुपात एक अनुपात चार बनता है तो मिनट का दो गुना कर देते हैं, किसी भी फॉर्मूले की आवश्यकता नहीं पड़ती। तो बिना पेन उठाए आंसर कैसे देंगे, मैंने कहा बीस का दो गुना चालीस, यह सवाल का आंसर। सर अगर मैं इसे इस फॉर्मूले से करता तो क्या कोई और आंसर आता? नहीं, यही आंसर आता, कोई भी फर्क नहीं पड़ने वाला है। लेकिन यह ट्रिक एक अनुपात चार पर ही लागू होगी जब मिनट में दो गुना कर देंगे। फॉर्मूला भी जिंदाबाद है। क्या एक अनुपात चार के कुछ सवाल करने के लिए आप तैयार हैं? तो ये रहे एक अनुपात चार के कुछ सवाल। ये सब सवाल एक अनुपात चार के हैं। इनके आंसर मात्र दस सेकंड में कैसे निकालेंगे सभी क्वेश्चनों के। चार का दुगना आठ, आठ का दुगना सोलह, बारह दूनी चौबीस, सोलह दूनी बत्तीस, बीस दूनी चालीस, चौबीस दूनी अड़तालीस, ये क्या आएगा अट्ठाईस दूनी छप्पन, बत्तीस दूनी चौसठ, छत्तीस दूनी बहत्तर, चालीस दूनी अस्सी, चौवालीस दूनी अट्ठासी और अड़तालीस दूनी छियानवे। दोस्तों सवाल खत्म हो गए। जिस प्रकार से एक अनुपात चार के क्वेश्चन बनते हैं उसी प्रकार से एक अनुपात पांच और एक अनुपात छह के भी बनते हैं। देखो कैसे, ऐसे ये कह रहा है पांच बजकर पच्चीस मिनट। जब मैं पांच बजकर पच्चीस मिनट को सॉल्व करूंगा तो पांच एकम पांच और पांच पंजे पच्चीस, अनुपात बोलो कितना बनेगा, एक अनुपात पांच बनेगा। क्या यह बात क्लियर है? बहुत शानदार, एक अनुपात पांच बनेगा। और एक अनुपात पांच में मैंने क्या कहा, मिनट का, देखो ध्यान से, किसी समय का अनुपात एक अनुपात पांच और एक अनुपात छह, यानी दोनों की एक ट्रिक है। ये तो मजे की बात है, एक को याद करो दूसरा अपने आप याद हो जाएगा।
एक अनुपात पांच और एक अनुपात छह में मिनट का क्या करते हैं? आधा करते हैं। दोस्तों क्या आंसर आ जाएगा? पांच बजकर पच्चीस मिनट। तो क्या बोलूंगा, मिनट कितनी? पच्चीस, पच्चीस का आधा कितना? साढ़े बारह। वेरी गुड, साढ़े बारह का मतलब ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। एक अनुपात पांच के कुछ और सवाल दिखाता हूं, देखो कैसे। मैंने कहा ये वाली लाइन ये एक अनुपात पांच है, ये वाली लाइन एक अनुपात छह है। बहुत बढ़िया मेरे दोस्त, कैसे करेंगे? कुछ नहीं करना, मिनट का आधा करना है, क्योंकि एक अनुपात पांच और एक अनुपात छह पे क्या ट्रिक बताई, छाप के रखो, मिनट का आधा, एक अनुपात चार पर मिनट का दो गुना। कैसे करेंगे? पंद्रह का आधा साढ़े सात खत्म, चालीस का आधा बीस, पैंतीस का आधा साढ़े सत्रह, तीस का आधा पंद्रह, दस का आधा पांच, पैंतालीस का आधा साढ़े बाईस आएगा। यहां पर छह का आधा तीन, बारह का आधा छह, अठारह का आधा नौ, तीस का आधा पंद्रह, बयालीस का आधा इक्कीस और चौवन का आधा सत्ताईस। दोस्तों बिना पेन उठाए आप सवाल का आंसर कर सकते हैं। ऐसे ही एक अनुपात दस की भी ट्रिक बताता हूं। एक अनुपात दस जब भी आ जाए, जैसे चार बजकर चालीस मिनट, तो जब भी प्रश्न में समय का अनुपात एक अनुपात दस बनता है, घंटे में पच्चीस की गुणा कर देते हैं। घंटे में कितने की गुणा कर देते हैं? पच्चीस की गुणा कर देते हैं। तो मुझे एक बात बताओ, चार बजकर चालीस मिनट एक अनुपात दस है, क्योंकि जब मैं इसे काटूंगा तो चार बज के चालीस मिनट कैसे आएगा? चार एकम चार, चार दहम चालीस, एक अनुपात दस, घंटे में पच्चीस की गुणा, घंटे कितने हैं? चार, चार में पच्चीस की गुणा करेंगे तो पच्चीस चौका सौ। ये रहा सवाल का आंसर, ना कोई फॉर्मूला ना कोई और चीज। तो दोस्तों बात समझ में आई? एक अनुपात दस के कुछ और सवाल दिखा देता हूं, देखो ध्यान से कैसे बोलेंगे इनका। तो यहां पर कितना आंसर आएगा? पच्चीस एकम पच्चीस सवाल का आंसर है, पच्चीस दूनी पचास सवाल का आंसर, पच्चीस तिया पिचहत्तर सवाल का आंसर, पच्चीस चौका सौ सवाल का आंसर, पच्चीस पंजे एक सौ पच्चीस सवाल का आंसर। दोस्तों मेरे साथियों, अगर मैं यही बात को आगे बढ़ाऊं तो आज की क्लास में मैंने आपको क्या सिखाया? मैंने सिखाया एक अनुपात चार जब भी आ जाए तो मिनट का दो गुना कर देते हैं, मिनट का दो गुना। एक अनुपात पांच और एक अनुपात छह से रिलेटेड कोई भी सवाल आ जाए तो मिनट का आधा कर देते हैं, मिनट का क्या कर देते हैं? आधा कर देते हैं। जब कभी एक अनुपात दस बन जाए तो क्या करते हैं? घंटे में पच्चीस की गुणा करते हैं। और अगर कोई सवाल ऐसा आ जाए जिसमें कोई अनुपात ना बन रहा हो या मैं इस ट्रिक को भूल जाऊं, हर जगह लागू होगा। जो फॉर्मूला बताया है वो हर जगह लागू होगा, चाहे कोई अनुपात बन रहा हो, चाहे कोई अनुपात नहीं बन रहा हो, चाहे मैं उसे भूल जाऊं, हर जगह जिंदाबाद क्या है। मैं बोलूंगा sixty H difference eleven M upon two. बच्चों कहीं भी लगा दो, कहीं भी बिठा दो, सवाल का आंसर जरूर आएगा। मुझे उम्मीद है angle निकालना आपने आज की क्लास में कम से कम बहुत बेहतर सीखा होगा। और दोस्तों अगर आगे भी ऐसी ट्रिक लानी है, अगर आगे भी ऐसी ही ट्रिक लानी है तो आज की क्लास में जबरदस्त तरीके से कमेंट करके बता दो क्या भविष्य में अगले चैप्टरों की और घड़ी से रिलेटेड और भी ट्रिक आपके लिए लेकर आऊं। मैं आठ आठ दस दस मिनट की ये क्लास आपके लिए लेकर आऊंगा, लेकिन एक बार ट्रिक के माध्यम से, मतलब कमेंट के माध्यम से जरूर बताना क्या ये ट्रिक आपको अच्छी लगी। ठीक है दोस्तों, ओके, जय हिंद, जय भारत, बाय बाय।